हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम एक पाठ पढ़ेंगे जिसका नाम है बुखार तो बुखार है। बच्चों, प्रस्तुत कहानी में लेखक ने एक मंद बुद्धि बालक के माध्यम से सभी पाठकों को यह समझाया है कि हर समस्या का हल एक समान नहीं होता। जैसी समस्या होती है उसका हल भी वैसा ही होता है। हमेशा एक ही नुस्खे को नहीं आजमाना चाहिए, बल्कि स्वयं के दिमाग का भी प्रयोग करना चाहिए। तो आइए अपने इस पाठ को हम आरंभ करते हैं।
मदरसा जाते जाते शेख चिल्ली ने बहुत कुछ सीखा। मौलाना साहब की एक नसीहत उसे बहुत भा गई थी और यह नसीहत थी, अल्लाह ने इंसान को दो हाथ दिए हैं काम करने के लिए, इसलिए इंसान को कभी खाली नहीं बैठना चाहिए, कुछ न कुछ करते रहना चाहिए। गर्मियों के दिन थे, मदरसे की लंबी छुट्टी चल रही थी। शेख चिल्ली घर में रहने के लिए मजबूर था, मगर घर में खाली बैठे रहने से उसे परेशानी महसूस हो रही थी, इसलिए वह बार बार अपनी अम्मी से जाकर कहता, अम्मी बताओ ना कोई काम, खाली बैठना इंसान के लिए ठीक नहीं है। खुदा ने उसे दो हाथ बख्शे हैं तो इसलिए कि वह कुछ काम करता रहे। रसीदा बेगम अपने बेटे के मुंह से इस तरह की बात सुनकर बहुत खुश हुई और सोचने लगी कि शेख चिल्ली को ऐसा कौन सा काम बताएं जिसमें उसका दिन निकल जाए। बहुत सोच विचार करने के बाद रसीदा बेगम ने एक खुरपी लाकर शेख चिल्ली को थमाई और कहा, बेटे, दरवाजे के सामने की खुली जमीन में तुम्हारे अब्बू ने आलू लगवा रखे हैं। आलू के पौधे अब बड़े हो चले हैं, जाकर उन पर मिट्टी चढ़ा दे। ध्यान रखना, आलू के पौधों की क्यारियां बिल्कुल सीध में रहें। शेख चिल्ली ने अपने खेतों में मजदूर किसानों को काम करते देखा था। आलू की खेती उसके गांव में प्रायः हर किसान घर की जरूरत के मुताबिक करता था, जिसके कारण शेख चिल्ली को पूरा भरोसा था कि वह आलू के पौधों पर मिट्टी चढ़ाने का काम ठीक तरह से कर लेगा। इसलिए उसने उत्साहपूर्वक खुरपी थामी और आलू के खेत की तरफ चला गया। दो तीन घंटे वह मनोयोग से आलू के पौधों पर मिट्टी चढ़ाते हुए उसकी क्यारियां बनाने में जुटा रहा। दोपहर में उसकी अम्मी बाहर निकली और उसके पास आकर बोली, शेखू बेटा, अब चल हाथ मुंह धोकर खाना खा ले, फिर आकर लगना खेत में। शेख चिल्ली ने आलू के खेत में ही खुरपी छोड़ दी और कुएं पर जाकर खुद कुएं से पानी निकाला और अच्छी तरह हाथ पैर धोए, फिर अम्मी के साथ घर में आ गया।
भोजन करने के बाद शेख चिल्ली आलू के खेत में काम करने के उद्देश्य से पूरे उत्साह के साथ पहुँचा। उसने मिट्टी कोड़ने के लिए खुरपी उठाई। उफ, खुरपी तप सी रही थी। खुरपी इतनी गर्म हो चुकी थी कि उसकी बेंट शेख चिल्ली की पकड़ से छूट गई। शेख चिल्ली यह समझ नहीं पाया कि दोपहर की धूप में पड़ी रहने के कारण खुरपी गर्म हो गई है। इसकी जगह उसे याद आया कि एक बार उसका शरीर भी तपने लगा था। तब अम्मी हकीम साहब को बुला कर ले आई थी और हकीम साहब ने उसे देखकर अम्मी से कहा था, बेगम साहिब, शेखू को तेज बुखार है। मैं दवा बनाकर भेज देता हूँ। इसे हर चार घंटे पर दो दो चम्मच दवा पिलाती रहिएगा। शेखू को संदेह हुआ कि उसकी खुरपी भी बीमार है और उसे तेज बुखार हो गया है। ऐसा ख्याल आते ही शेख चिल्ली ने दौड़ लगाई और भागता हुआ हकीम साहब के पास पहुँच गया। हकीम साहब उस समय खाना खाकर आराम फरमा रहे थे। शेख चिल्ली ने उनके पास पहुंचकर हाँफते हुए कहा, हकीम साहब जल्दी चलिए। क्यों, क्या हुआ शेख चिल्ली? किसकी तबीयत खराब हो गई? हकीम साहब ने पूछा। मेरी खुरपी धूप में पड़ी थी, अभी उसे तेज बुखार हो गया है। आप चलकर उसे देख लीजिए और कोई अच्छी सी दवा दे दीजिए जिससे मेरी खुरपी जल्दी से ठीक हो जाए, शेख चिल्ली ने कहा। हकीम साहब को बात समझते देर नहीं लगी कि धूप में पड़ी रहने के कारण खुरपी गर्म हो गई है, जिसे शेख चिल्ली बुखार समझ रहा है। उन्होंने प्यार भरे अंदाज में शेख चिल्ली से कहा, बेटा, तुम्हारे खेत के पास तो एक तालाब भी है ना? अपनी खुरपी को रस्सी से बांधकर उस तालाब में दो तीन डुबकियाँ लगा दो, खुरपी का बुखार उतर जाएगा। खुरपी खंती कुदाल का बुखार उतारने के लिए यह शर्तिया इलाज है। हाँ, यदि ऐसा करने पर भी खुरपी का बुखार नहीं उतरे तब आना, मैं चलूँगा और देखूँगा कि तुम्हारी खुरपी को क्या रोग लग गया है। अभी तुम जाओ और जैसा मैंने बताया है वैसा करो। शेख चिल्ली पुनः अपने आलू के खेत में पहुँचा और खुरपी को एक रस्सी में बांधकर तालाब के पानी में दो तीन बार डुबाया और निकाला। इसके बाद उसने खुरपी को कपड़े से पोंछा और उसे छूकर देखा। खुरपी का तापमान सामान्य हो चला था। शेख चिल्ली इस कामयाबी पर उछल पड़ा। उसने मान लिया कि बुखार उतारने की कामयाब तरकीब उसने सीख ली है। इस बोध के साथ वह दुगने उत्साह से आलू के खेत में काम करने लगा। शाम को सूरज ढलने के बाद भी जब वह घर वापस नहीं लौटा, तब रसीदा बेगम खुद पहुँच गईं आलू के खेत पर। वहाँ उन्होंने देखा कि शेख चिल्ली ने उम्मीद से बहुत ज्यादा आलू की क्यारियाँ तैयार कर दी हैं, बिल्कुल सीधी क्यारियाँ। अपने बेटे के इस कारनामे पर वह बहुत खुश हुई और उसे साथ लेकर लौटी और उसके हाथ पैर धुलवाकर घर में ले गई। अब यह आलू का खेत शेख चिल्ली के हवाले हो गया। उसकी कोड़ाई और पौधों पर मिट्टी चढ़ाने का काम शेख चिल्ली ने पूरी तरह अपने जिम्मे ले लिया।
आलू की फ़सल जब तैयार हुई तो संयोगवश उस खेत की पैदावार अच्छी हुई जिसमें शेख चिल्ली ने काम किया था। शेख चिल्ली की इस उपलब्धि की चर्चा शेख बदरुद्दीन बहुत शान से अपनी मित्र मंडली में करते थे, जिसे सुनकर शेख चिल्ली बहुत प्रसन्न होता था। इसी तरह दिन गुजर रहे थे। अचानक एक रात पड़ोस के एक घर में अफरा तफरी मच गई। घर की बूढ़ी औरत को तेज बुखार था। हकीम साहब को बुला लाने के लिए पास पड़ोस के लोगों से कहा जा रहा था, क्योंकि उस वक्त उस घर में पुरुष सदस्य नहीं थे, महिलाएँ थीं या फिर बच्चे थे। अफरा तफरी के कारण शेख बदरुद्दीन भी जगे और उनकी बेगम भी जगी। शेख चिल्ली की भी नींद खुल गई। सभी बाहर आए। पड़ोसी के घर कोहराम मचने का कारण जानकर शेख बदरुद्दीन हकीम साहब को बुला लाने के लिए चले गए। रसीदा बेगम उस बूढ़ी औरत को देखने चली गईं। बाहर रह गया शेख चिल्ली। उसने लोगों से मिली जानकारी को आधार बनाकर कहना शुरू किया, भाई, दादी जी को बुखार है। इतनी सी बात को आफत समझने की ज़रूरत नहीं। मुझे बुखार उतारने का नुस्खा हकीम साहब ने ही सिखाया है। दादी जी को सामने वाले तालाब में दो तीन डुबकियाँ दिलवा दें, फिर देखिए कि बुखार कैसे छू मंतर हो जाता है। शेख चिल्ली ने यह बात इतने विश्वास और संजीदगी से कही कि आसपास के लोगों को उस पर भरोसा हो गया और आनन फानन में बीमार बूढ़ी को उठाकर कुछ लोग ले आए और उन्हें लेकर तालाब के पानी में उतर गए। पानी में बूढ़ी को दो तीन डुबकियाँ लगाई गईं और उसका असर यह हुआ कि बूढ़ी की हालत और खराब हो गई। उसकी साँसें उल्टी चलने लगी। संयोगवश उसी समय शेख बदरुद्दीन अपने साथ हकीम साहब को लेकर पहुँचे। हकीम साहब ने तुरंत वृद्ध महिला को कोई दवा खिलाई और इस बात पर खफा होने लगे कि बूढ़ी को पानी में क्यों डुबाया गया। जब हकीम साहब को पता चला कि शेख चिल्ली ने खुरपी के बुखार उतारने का नुस्खा इस वृद्ध महिला का बुखार उतारने के लिए आजमाया है, तब उन्होंने शेख चिल्ली को बुलाकर समझाया, बेटे शेखू, आज तो मैं समय पर आ गया, जिससे बूढ़ी की जान बच गई। अब ऐसा इलाज मत करना। खुरपी का इलाज आदमी पर आजमाओगे तो हमेशा धोखा खाओगे। अभी पढ़ो और इलाज विलाज के चक्कर में मत पड़ो। शेख चिल्ली अजीब निगाहों से हकीम साहब को देख रहा था और मन ही मन सोच रहा था, बुखार तो बुखार है, आदमी को हो या खुरपी को तो दोनों के लिए दवा तो एक ही होगी ना।
तो उम्मीद करती हूँ बच्चों आपको ये पाठ अच्छा लगा होगा, आपने इसे ध्यानपूर्वक सुना होगा और आप जान गए होंगे इस पाठ के माध्यम से कि सबसे बड़ा क्या है, अपनी सोच, अपनी बुद्धि, जिसका परिचय हमें समय-समय पर देना चाहिए। हर समस्या के निदान के लिए हमें अपनी बुद्धि का प्रयोग करना चाहिए और देखिए उसका निवारण ज़रूर होगा। अब इस पाठ का अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।